हेलो।
हरे कृष्णा सर।
हरे कृष्णा बेटा सो गई क्या?
नहीं सर जगी हूँ।
अरे अच्छा और बताओ पेपर कैसा हुआ आज का?
सर बस हो गया।
हो गया?
अच्छा भी नहीं कहेंगे बुरा मतलब बुरा ही कहेंगे पर को
अच्छा। अच्छा ये बताओ कि फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन समझ में आ रहे थे?
हाँ समझ में तो सारे आ रहे थे कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो पल्ले ना पड़े लेकिन फॉर्मूला नहीं याद थे।
अच्छा सारे आ रहे थे। अच्छा अच्छा। फॉर्मूला नहीं आता।
जैसे कि कुछ कुछ क्वेश्चन कैम्बर्ड एयरफॉइल से रिलेटेड और अ, जैसे जो स्ट्रक्चर के थे वो थोड़े समझने में भी प्रॉब्लम हो रही थी लेकिन मुझे लग रहा था कि अगर मैंने स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत भी ढंग से पढ़ा होता तो मुझे वो आ जाता।
हम्म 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 हम्म। अच्छा। हम्म। अरे वाह वेरी गुड इसका मतलब ये है कि ये जो तुम एक साल तैयारी की हो ये बेकार नहीं हुई है इससे कुछ काम तो बना है।
हाँ। हम्म। हाँ ये तो है कि मैंने कुछ ज्यादा रिवाइज नहीं किया था लेकिन फिर भी कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो मुझे लग रहा हो कि मुझे बिल्कुल ही नहीं आ रहा है ऐसा नहीं था।
मतलब ये है कि पैंसठ क्वेश्चन में अगर तुम पूरा तैयारी मतलब अब देखो क्योंकि अब तुमको ये भी पता है कि सिलेबस का लेंथ क्या है। अब तुमको ये इस बार कुछ नई चीजें ऐड होंगी क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे आए हैं जो सिलेबस में नहीं है लेकिन वो आए हुए हैं।
हम्म।
अभी बात हुई थी हमारी सीनियर लोगों से तो वो बच्चे कह रहे थे कि उस इस, इस बार उसको पढ़ाना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म,
ले दे करके एक दो क्वेश्चन को अगर छोड़ दिया जाए तो भी पैंसठ में से अगर साठ क्वेश्चन को भी टारगेट किया जाए तो भी साठ क्वेश्चन करने लायक होता है। लेकिन टाइम की कमी की वजह से मतलब जैसे हिमांशी फोर्टी एट अटेम्प्ट की है तो फोर्टी एट का अटेम्प्ट बहुत अच्छा माना जाता है।
हाँ। हम्म हम्म
मतलब अगर फोर्टी टू उसका सही हो गया तो टॉप फाइव में आ जाएगी।
हम्म, अच्छा।
हाँ तो मतलब अब देखो तुम फोर्टी एट पे वो सही करके टॉप फाइव में आ जा रही है इसका मतलब कि अगर फोर्टी फाइव अटेम्प्ट किया जाए जनरल कैटेगरी में फोर्टी फाइव अटेम्प्ट किया जाए इसका मतलब बीस क्वेश्चन अगर छोड़ दिया जाए तो आप सोचो बीस क्वेश्चन छोड़ने का मतलब है कि आप सारे टफ क्वेश्चन छोड़ दीजिए।
हम्म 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 हाँ। हाँ।
जो नए पोर्शन ऐड हुए हैं उसको भी छोड़ दीजिए।
करेक्ट।
तो भी आपका आराम से 45 अटेम्प्ट बन जाएगा। 45 अटेम्प्ट का मतलब जनरल कैटेगरी में आपको आईआईटी बॉम्बे आईआईटी मद्रास आईआईएससी सब मिल जाएगा सब मिल जाएगा।
हम्म।
लेकिन अब देखो कि तुम जो सिलेबस को देखी हो जो समझी हो अब उसी को फॉरवर्ड करना है इस साल।
हम्म
तो अब देखो जैसे पिछले साल हमारे लिए वेदांत और हिमांशी थे मतलब जो लोग वो लोग पिछले साल वो लोग सिलेबस को समझे उनसे अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हुआ अच्छा कर रहे थे लेकिन और इस बार वो लोग अच्छा कर, कर किए।
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ।
ठीक ऐसे ही तुम लोग हो अब।
हाँ हाँ।
तो तुम लोग पिछले साल सिलेबस को समझी पूरा एक साल का टाइम दी एटलीस्ट अब सारे टर्म्स एंड कंडीशंस पता है।
हम्म।
नोजल पता है ये सब पता है बैक प्रेशर नॉर्मल शॉक ये सब पता है मतलब चीजें टर्म्स पता है।
हाँ।
अब इस बार उस पर एकदम नया सा नहीं लगेगा।
हम्म।
जो हम पढ़ाएंगे वो बिल्कुल वैसे ही पढ़ाएंगे जैसे लास्ट ईयर पढ़ाए थे बस इस बार तरीका थोड़ा बदलेगा एग्जाम्पल बदलेंगे मतलब हर बार थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाता है।
नहीं। हाँ।
तो उस उस वजह से अब क्या होगा कि अब तुमको चीजें ऐसी लगेंगी हाँ ये पिछली बार किया हुआ है और इस बार हम ऐसे कर रहे हैं मैक नंबर यहाँ चेंज हो रहा है ये हो रहा है, वो हो रहा है सब मतलब बहुत अच्छे से कनेक्ट होगा।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
तो सिलेबस काफी अच्छा प्रिपेयर हो जाएगा इस इस तरह से।
बहुत सारे क्वेश्चन तो फॉर्मूला बेस्ड ही थे।
हाँ।
अगर या फिर फॉर्मूला को थोड़ा ट्विस्ट कर दिया जाए, अगर याद हो किसी को सारे फॉर्मूला तो वो आसानी से अटेम्प्ट किए जा सकते थे।
हम्म हम्म।
मैंने थर्टी सिक्स अटेम्प्ट किए और उसमें भी कई सारे तुक्के मारे थे <laughs> क्योंकि जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है उसमें मैंने तुक्का मार दिया।
हम्म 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 हम्म, हम्म, अच्छा। अच्छा अच्छा।
नेट जैसे होता है एमएसक्यू तो उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो मैंने उसमें तुक्का मारा, बाकी किसी में नहीं मारा।
हाँ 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 हाँ। हम्म। चलो।
पता नहीं इस क्लियर होगा कि नहीं ये तो नहीं पता, लेकिन ना नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर हो गई, आइडिया लग गया कि क्वेश्चन पेपर डिफिकल्ट नहीं आता है।
हाँ क्वेश्चन पर डिफ़िकल्ट नहीं आता है। मतलब मेरे टेस्ट सीरीज़ से तो नीचे ही रहता है।
हाँ।
हाँ।
ये है, ये तो आपने सही कहा क्योंकि आपके टेस्ट सीरीज में तो कई क्वेश्चन समझ में भी नहीं आ रहे थे, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं था।
चलो ये ये देखो तुम जो ये साउंड कर रही हो कि तुमको गेट का क्वेश्चन पेपर पहली बार में ही समझ में आया और समझ में आने का मतलब ये कि अगर पैंसठ में से आपको पचास क्वेश्चन भी समझ में आए पंद्रह एकदम नहीं समझ में आए इसका मतलब आप उस लायक हैं आप अच्छे रैंक से आईआईटी जा सकते हैं।
हर क्वेश्चन। हाँ। हम्म।
अब देखो बात यह है इस साल जो तैयारी करनी है उसका पूरा आइडिया मिल गया तुमको कि कहाँ पर ध्यान देना है किन चीज़ों पर जैसे मैथ वगैरह बच्चे कह रहे थे कि वो बहुत ही अलग आ गया टेढ़ा मेढ़ा आ गया।
सच में। हाँ। हाँ मैथ्स।
हाँ तो इसका ये मतलब है कि देखो मैथ हम लोगों को अलग से उस पर टाइम दे करके प्रिपेयर करना पड़ेगा।
हम्म।
इस साल बच्चे मैथ प्रैक्टिस किए ही नहीं थे।
हाँ इस साल नहीं किए थे, सही बोला आपने।
मैथ्स प्रैक्टिस किए नहीं थे मतलब वो उनको वो कंसीडर ही नहीं किए थे मैथ प्रैक्टिस करना है। वो हम शुरू शुरू मैथ पढ़ाए थे एकदम बिगनिंग में मैथ पढ़ाए थे।
हाँ।
और हम बिगनिंग में मैथ इसलिए पढ़ाते हैं ताकि पूरा साल प्रैक्टिस होता रहे।
हाँ।
अब बच्चे क्या किए कि सिलेबस खत्म हो गया तो वो सोचे कि चलो अब आराम से मैथ करेंगे उसका टाइम ही नहीं मिला।
हाँ। हम्म।
मतलब गेट एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में एक चीज़ है कि अगर आप आज का काम कल पे छोड़ देंगे तो वो कल कभी नहीं आएगा उसके लिए।
हम्म।
उसको शेड्यूल करके टाइम टेबल में उसको डालना पड़ेगा कि हमको इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को प्रिपेयर करना है एप्टी प्रिपेयर देखो एप्टी तो इजी था इस बार का।
हाँ ऐप हाँ। ज्यादा डिफ कुछ मेरे को लगा कि गेट में ऐसी एप्टी आती है।
हम्म एप्टी इजी था।
मुझे लगा नहीं था, मुझे लगा कि वर्क टाइम ये सब आएगा फिर तो मेरा हो गया क्योंकि मेरा कुछ प्रिपेयर नहीं है। लेकिन जब मैंने देखा तो मैं सोचा ये तो ठीक लेवल का है, मतलब कोई अगर कुछ नहीं पढ़ के गया तो एप्टीट्यूड तो अटेम्प्ट कर ही लेगा आराम से।
हाँ। हाँ। अरे पंद्रह में से दस नंबर कर लेगा। अब तुम सोचो मेरी बात हमको ये नहीं समझ में आ रहा कि इतना इजी एप्टी आने के बाद भी ऐश्वर्या का एप्टी नहीं हुआ वेदांत का एप्टी नहीं हुआ और हमको इसका लॉजिक ही नहीं समझ में आता कि वेदांत का एप्टी क्यों नहीं हुआ।
नहीं,
सिर्फ़ एक क्वेश्चन वो किया है वेदांत एप्टी में।
एप्टीट्यूड में केवल एक क्वेश्चन क्यों?
एक क्वेश्चन किया है। पता नहीं क्यों और सोचो उसका टोटल अटेम्प्ट थर्टी फाइव है। अगर वो एप्टी का अटेंड कर दिया होता तो वो फोर्टी फाइव अटेम्प्ट हो गया होता ना उसका।
और क्या, आराम से।
आराम से उसका अच्छी रैंक आ जाती।
एप्टीट्यूड बहुत इजी था, बस एक बार पढ़ना था और ऑप्शन सिलेक्ट करना था, उसमें कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था।
बस। यार हमको वेदांत को लेकर के बहुत प्रेशर हो रहा है क्योंकि वेदांत बहुत अच्छा कैंडिडेट है पढ़ाई के मामले में और उसका एप्टी मतलब अब एप्टी को हम क्या ही बोले यार, ये एक अलग ही दिमाग है एप्टी का, पता है? इसको सिखाया नहीं जाता है एप्टी।
हाँ ये भी है। नहीं ये तो खुद सेल्फ लर्निंग पे बेस्ड है।
हाँ मतलब आपका जो भी है वो इसकी इसकी प्रैक्टिस नहीं की जाती है। ये एप्टी का मतलब ही होता है आप, आपकी एबिलिटी कैसी है जनरल चीज़ों को बात समझने की।
हम्म हम्म। उसमें वही ऐसा एक पता है सर वो क्वेश्चन था कि उसमें एक स्टेटमेंट दिया हुआ था पूरा कि अगर ह्यूमन की अपनी इमेजिनरी वर्ल्ड होती है उस इमेजिनरी वर्ल्ड में कुछ क्रूअल क्रिएचर होते हैं और एक स्टेटमेंट दिया कि क- जो कुछ क्रूअल क्रिएचर होते हैं वो ह्यूमंस होते हैं ये स्टेटमेंट नहीं ह्यूमंस क्रूअल क्रिएचर नहीं होते हैं ये हाँ फॉल्स है अब इसमें एक स्टेटमेंट हाँ हाँ
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ मतलब उसमें से कौन सा इसमें सेट करना है? हाँ। वो ऐसा हर बार आता है जानते हो एक हाँ ऐसा हर बार आता है कि मतलब वो एक स्टेप वन का स्टेटमेंट होगा उसके अंदर में एक स्टेटमेंट होगा उसके अंदर में एक स्टेटमेंट होगा। और ऑप्शन में वही स्टेटमेंट होता है कि मतलब अगर ऐसा है तो वैसा है अगर वैसा है तो वैसा है इस तरह के क्वेश्चन एक रहते हैं हर साल।
हाँ। हाँ ऑप्शन में ये था कि कौन सा स्टेटमेंट हम वो फिट कर दें कि ये सर्टेन हो।
फिट कर दें।
मतलब ये सर्टेन मतलब ये ये आप पक्का कह ही सकते हैं कि ये तो होगा ही होगा।
सर्टेन हो हाँ। हम्म। ये होना ही होना है। जैसे कि अगर इस पे हम क्वेश्चन बना दें कि चलो आ, आ, श्रुति बनारस में रहती है और मेरी स्टूडेंट है।
हाँ।
अब इस पे हम अगर क्वेश्चन बना दें कि बनारस में रहने वाले हर लोग मेरे स्टूडेंट हैं या श्रुति मेरी स्टूडेंट है इसलिए बनारस में रहती है आ, मतलब ऐसे ऐसे करके बेसिक हाँ एबिलिटी के क्वेश्चंस होते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। करेक्ट करेक्ट हाँ।
हाँ।
ऐसे ही था।
हाँ।
पर ये बहुत इजी मतलब इसमें थोड़ा सा सोचना पड़ेगा ये है आपको आधे घंटे में एप्टी आधे घंटे भी बहुत ज्यादा बीस मिनट में पूरी एप्टी हो जाएगी।
नहीं आधा ज़्यादा हो गया। बीस मिनट में आपकी पूरी एफटी हो जाती है।
पूरी एप्टी हो जाएगी हाँ।
देखो अगर तुम एफटी में बीस मिनट लेती हो इसका अगर बीस मिनट ज़्यादा लेती हो ना तो इसका मतलब कि तुम सच में काबिल तो नहीं हो।
हम्म।
तीन घंटे देखो वहाँ पर मार्क्स का और टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन तो होता नहीं है कि आपको एफटी पर टाइमर सेट होता है ऐसा तो होता नहीं है।
हम्म।
आप तीन घंटे एफटी कीजिए तो आपका तो हो ही जाएगा तीन घंटे में एफटी लेकिन ये तो गलत तरीका हुआ ना एफटी खत्म करना आपको पंद्रह से बीस मिनट में।
हम्म। हम्म हाँ। हाँ ये भी है।
क्योंकि बाकी आपको दो घंटे उस पर देने हैं कोर पर देने हैं। अगर आप एफटी में अगर टाइम नहीं तो फिर कोर कैसे सॉल्व करेंगे?
हम्म।
अब प्रपल्शन बचा है स्ट्रक्चर बचा है एरोडायनामिक्स बचा है फ्लाइट अब वैसे हम देखिए कि इस बार प्रपल्शन के भी क्वेश्चन बहुत अच्छे आए हुए थे।
हाँ।
तुम ये समझो जिन बच्चों का रिज़ल्ट इस बार खराब हो रहा है बहुत दुख लग रहा है वो सब अपनी वजह से उनका रिज़ल्ट खराब हो रहा है।
हम्म। हम्म।
पेपर वैसा नहीं था। हर वो चीज़ पढ़ाई गई थी सिर्फ़ एक चीज़ हम नहीं पढ़ाए थे वहाँ से आ गया था वो है कि थिन वॉल्ड सेक्शन का जितना लंबा सिलेबस गेट में है उसके बाहर से आ गया था।
हम्म। हाँ हाँ करेक्ट थिन वॉल्ड सेक्शन का पर बेस्ड असम्पशन लेके एक क्वेश्चन सॉल्व करना था।
हाँ वो क्वेश्चन थोड़ा सा बाहर से आ गया था।
हाँ नैट था वो।
हाँ वो क्वेश्चन बाहर से आने का मतलब यह है कि वो उस पोर्शन को जहाँ तक गेट का एक रेंज माना जाता है उसके बाहर उसको एक्सटेंड करके आ गया था वो क्वेश्चन।
हाँ। हम्म। फिर भी मतलब अगर गेट में एक क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस आता है कोई प्रॉब्लम नहीं है सिक्सटी फोर क्वेश्चंस तो अपने हाथ में है ये बात है।
अरे हम आपको बताएँ आप 64 भी छोड़िए आपको टॉपर बनने के लिए 50 क्वेश्चन सही अटेम्प्ट करने हैं बस।
हम्म।
तुम जानती हो अगर तुम्हारा 70 नंबर आ जाएगा 70 नंबर तो तुम फ़र्स्ट रैंक पे आ जाओगी।
हम्म। हम्म। है सौ में से सत्तर।
हाँ मतलब एक्चुअली सत्तर में नहीं फ़र्स्ट पे आते हम हाइपोथेटिकल बोल रहे हैं मतलब जो फ़र्स्ट पे आते हैं वो एटी टू मार्क्स वाले होते हैं एट्टी मार्क्स वाले होते हैं एट्टी कभी कभी इजी में जैसे मान लो किसी का एट्टी टू सही आ गया ठीक है उसका एक क्वेश्चन अगर और सही हुआ तो एट्टी फोर आ जाएगा उसका ठीक है तो मतलब एट्टी के रेंज में फ़र्स्ट रैंकर रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
तो लेकिन एट्टी के नीचे में तुम्हारा ऐसा नहीं है कि सत्तर से अस्सी के बीच में सौ लोग रहते हैं, सत्तर से अस्सी के बीच में सिर्फ़ तीन चार लोग ही रहते हैं।
हम्म हम्म।
तो सत्तर से अस्सी तक तुमको जो नंबर लाना है अगर फ़र्स्ट रैंकर अस्सी पर है तो सेकंड रैंकर या तो एग्जैक्ट अस्सी पे होगा, या तो वो चार पाँच नंबर नीचे रहेगा, ऐसा रहता है।
हाँ।
मतलब सत्तर से अस्सी के बीच में मुश्किल से छह सात लोग होते हैं।
हम्म हम्म।
सत्तर, अगर तुम सत्तर में, सत्तर नंबर लाई तो तुम टॉप फाइव में पक्का हो।
हाँ।
सत्तर नंबर लाने का जानती हो क्या मतलब होता है?
अच्छा।
एक नंबर वाले सारे सवाल सही कर दीजिए तो तीस क्वेश्चन वहाँ से अटेंड हो गए।
हम्म हम्म, हाँ।
दो नंबर वाले होते हैं बहुत ज़्यादा।
हम्म हम्म।
मतलब पैंतीस क्वेश्चन दो नंबर के होते हैं।
दो नंबर वाले हाँ दस पाँच एफटी से होते हैं और बाकी सिक्सटी फाइव उसके होते हैं।
हाँ। तीस इधर से होते हैं। हाँ तीस इधर से होते हैं।
तीस हाँ।
ठीक है तो देखो ये ऐसे डिवाइड है कि हमारे पास जो पैंसठ क्वेश्चन होता है ना, पैंसठ क्वेश्चन में से पैंतीस क्वेश्चन दो नंबर के होते हैं तो वहाँ सत्तर हो गया और तीस एक नंबर वाले होते हैं।
हम्म। हाँ। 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 हम्म हम्म।
तो अगर कोई इंसान पैंतीस क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करे दो दो नंबर वाले तो फिर उसका आराम से हो जाएगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
देखो, गेट का जितना सिलेबस करवाया गया था, अगर आप उसको दो साल का टाइम नहीं देंगे तो बहुत दिक्कत होगी।
करेक्ट। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
अब क्या है, तुम लोग एक साल का टाइम दे चुके हो, पूरा स्पैन समझते हो समझते हो कि सिलेबस में क्या है, क्या पढ़ना है, फॉर्मूले कैसे होते हैं, लेंथ कैसी होती है सिलेबस की, और पूरा सिलेबस कवर कर, रिवाइज करने में आपको दो महीने का टाइम चाहिए।
हाँ। हाँ। हम्म।
रिवाइज भी करना होता है। अब तुम देखो कि जो आज तुम पेपर दे के आई हो, उसमें रिवीजन का क्या महत्व है? रिवीजन कैसे करना है?
हम्म।
फॉर्मूला याद नहीं रहेगा तो दिक्कत हो जाएगी।
करेक्ट।
रिवीजन क्या करना है? तुम एक ये सब चीज़ें नोट डाउन कर लो डायरी पर, जो आज एक्सपीरियंस हुआ है, ताकि अगले साल वो काम आएगा।
यही किया हाँ।
हम्म।
क्योंकि यही एक माध्यम है गेट आईआईटी में जाने का अब और कोई माध्यम नहीं है।
हाँ। और तुमको पता है, हम इतना आराम से आईआईटी में आ गए हैं मतलब हम अपनी बात कर रहे हैं।
हम्म।
यहाँ आने के बाद ये समझ में आता है कि मेरी आईआईटी थर्ड जनरेशन आईआईटी है, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी आईआईटी की जनरेशन की, क्योंकि आईआईटी में उसको थर्ड होने का ये मतलब होता है कि मेरी आईआईटी में ब्रांचेस कम होंगी।
हम्म। हम्म।
आईआईटी बॉम्बे आईआईटी मतलब ब्रांचेस ज़्यादा होंगी।
हम्म।
वहाँ पे बायो भी होगा, वहाँ पे क्या क्या होगा, तमाम ब्रांचेस होंगी।
हम्म।
लेकिन हमारे ब्रांचेस लेकिन जो भी ब्रांचेस होंगी वो अपने आप में पूरी होंगी।
हम्म। हम्म।
तो टफनेस लेवल आप जो भी ज्वाइन करेंगे, आपको चाहे वहाँ पढ़े चाहे यहाँ पढ़े, बात बराबर होगा। और आईआईटी से बाहर निकलने के बाद ये मैटर नहीं करता कि आप किस जनरेशन के आईआईटी से हैं, इससे कोई मतलब नहीं होता।
हाँ। हम्म।
तो ये जो भ्रांति, इसीलिए हम इसको ज्वाइन किए हैं ताकि स्टूडेंट के मन में ये भ्रांति न रहे कि यार third generation second generation IIT join कर रहे हैं sir IIT Kanpur this that ये सब मतलब कोई लफड़ा नहीं है, जो मिले वो ज्वाइन करो।
हम्म। हाँ।
आईआईटी आईआईटी होता है, बाहर के लोगों को इससे फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
जो नॉन आईआईटी हैं उनको आईआईटी बनने में बहुत दिक्कत होती है। अब देखो हम तुमको बता रहे हैं टैग सफिशिएंट है।
बहुत और आईआईटीएन टैग ही सफिशिएंट है।
अब तुमको क्या करना है, जो भी अनुभव हुआ है उसको नोट डाउन करो, स्पेशली रिवीजन पार्ट कैसे करना है। आज के पेपर में रिवीजन तुम कैसे करके जाती कि तुम्हारा सही होता, एफटी का कितना योगदान है, ये सब लिख लो एक जगह।
हम्म। हम्म। हम्म।
लिख लोगी एक आध घंटे में, उसके बाद कल सब भूल जाओगी। आज सब गरम गरम है, सब लिख लो।
हम्म हम्म,
और यही काम आएगा अगले अगले साल।
हाँ।
जितने भी नोट्स बनाई हो, जितना भी फॉर्मूला लिखी हो, कल से उस पर लग जाना है फिर से। तुमको अंदाज़ा होना चाहिए कि क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करना है।
यस हम्म हम्म
तुमको अक्टूबर तक जैसे हम सिलेबस खत्म कर देते हैं, वैसे ही अक्टूबर तक पूरी प्रैक्टिस खत्म हो जानी चाहिए तुम्हारी इस बार।
हाँ हाँ
क्योंकि इस बार तुमको सारे टर्म्स पता है, फॉर्मूला रटना है और आगे बढ़ना है।
हम्म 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 इस बार आप स्टार्टिंग से ही टेस्ट सीरीज ओपन रखेंगे ना?
टेस्ट सीरीज़ हमेशा से ही ओपन रहती है, स्टार्टिंग से ही ओपन रहती है, लास्ट टाइम भी ओपन थी।
हाँ तो अब बस प्रैक्टिस का ही काम बचा है पिछले समय हाँ
हाँ बल्कि एक काम और कर सकते हैं कि हम तुम्हारा पूरा हिस्ट्री रेज कर देंगे, राइट? तुम फिर से आराम से देना।
हाँ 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 यही कर करना चाहिए।
हाँ तुम फिर से आराम से देना और जो भी चीज़ें नोट की हो उन चीज़ों को फॉलो करो।
हम्म
और इस बार कुछ कुछ थोड़ा सिलेबस ऐड करेंगे क्योंकि हाँ थोड़ा सा देख रहे हैं कि ऐड हुआ है।
हम्म हाँ हाँ।
लेकिन जानती हो प्रॉब्लम क्या है, जैसा तुम बोली कि ये क्वेश्चन टेढ़ा आ गया तो 64 क्वेश्चन तो हाथ में है।
हाँ हाँ
हम वही फॉलो करना चाहते हैं और कराना भी चाहते हैं कि हमको 65 क्वेश्चन से क्या मतलब है।
हाँ करेक्ट हम्म हम्म
हमारे हाथ में देखो 65 क्वेश्चन का मतलब ये है कि आप जिन क्वेश्चंस को कंसीडर कर रहे हैं वो टफ क्वेश्चन होंगे।
करेक्ट हाँ
इजी पर आ जाइए ना, इजी पचास क्वेश्चन है आपके लिए, पंद्रह क्वेश्चन छोड़ दीजिए आप।
हम्म हम्म
तुमको पता है अगर कोई बच्चा पचास क्वेश्चन करेगा तो वो सत्तर नंबर का आएगा, सत्तर नंबर करेगा।
हाँ। हाँ।
तो तुम टॉप फाइव में रहना नहीं चाहती, मतलब हम बच्चों की बात कर रहे हैं, उनको वो क्वेश्चन दिखते हैं जिनसे वो उनका खराब होता है मामला।
हाँ। खराब सही बात है।
दिखना है सिर्फ़ पचास क्वेश्चन करना है हमको, मैथ देखो, मैथ पे ध्यान दो, मैथ ठीक कर लो, मतलब बहुत ऐसा कुछ है जहाँ पे हम लोग काम करके इंप्रूव कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एप्टी जैसा इस बार आया है वैसा ही एप्टी रहता है हर बार।
हम्म हमें हर बार?
हाँ एप्टी ऐसा ही रहता है।
फिर तो ठीक है। एप्टी में एक था मैथ्स का क्वेश्चन जो थोड़ा लेंदी था मेरे को क्योंकि बाकी कोर के क्वेश्चन आ नहीं रहे थे तो मेरे पास टाइम बच गया था तो मैंने उस पर ज्यादा टाइम दे दिया।
ठीक है।
अनएक्सपेक्टेडली कि उस पर इतना टाइम नहीं देना चाहिए था उस क्वेश्चन पे।
हम्म
अगर कोई कोर के किसी को आते तो फिर वो शायद वो क्वेश्चन ना अटेम्प्ट करता जो मैंने करा अटेम्प्ट लास्ट में।
हम्म हम्म हम्म
मतलब दस में से कोई नौ ही करता अटेम्प्ट क्वेश्चन वो थोड़ा सा टेढ़ा लग रहा था था नहीं क्योंकि प्रैक्टिस नहीं थी तो इसलिए वो टेढ़ा लग रहा था।
हम्म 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 हम्म
बाकी क्योंकि मेरे पास कोर सब्जेक्ट्स का मुझे सही से आता नहीं था तुक्के मार के किसी तरह कर लिया था इसीलिए मैं लास्ट में उसको टाइम दे दिया।
हम्म हम्म
नहीं तो अ, बाकी कोर को किसी कोर का किसी को अच्छे से आता है तो फिर वो पूरा कंप्लीट कर लेगा।
हम्म
बस एक ही क्वेश्चन था जो एक दो थे स्ट्रक्चर के और कुछ ऐसे जो मेरे पल्ले कम पड़ रहे थे बाकी प्रोपल्शन का थ्रस्ट मुझे लग रहा था कि कुछ ना कुछ फॉर्मूला मैंने लिखा है कि न्यूमेरिकल में कहीं प्रैक्टिस किया है पर मुझे याद नहीं है वो फॉर्मूले ऐसा थ्रस्ट से फॉर्म थ्रस्ट का फॉर्मूला प्रोपल्सिव एफिशिएंसी का फॉर्मूला ये सब।
हम्म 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 हम्म। देखो एक और चीज है, आ, ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो चार साल बीटेक कर लेते हैं और तब वो डिसाइड करते हैं कि यार गेट देना है।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, ऐसे बच्चे बच्चे जब गेट क्वालिफाई करते हैं तो उनका फंडामेंटल उतना स्ट्रांग नहीं होता, वो फॉर्मूले के बल पे क्वालिफाई कर लेते हैं और उसके बाद उनको आईआईटी मिल जाती है।
हम्म हम्म।
लेकिन जब जैसे तुम्हारे जैसा स्टूडेंट हुआ जो थर्ड ईयर में ही ज्वाइन कर लेगा सेकेंड ईयर में ही ज्वाइन कर लेगा वो एक साल अच्छे सिलेबस को समझेगा उसमें फंसा रहेगा कॉलेज का बर्डन रहेगा लेकिन समहाउ वो इस नदी को पार करेगा राइट जैसे तुम किसी भी कंडीशन में इस नदी को पार की यहाँ तक पहुँची तो अब तुमको पूरा सिलेबस कम से कम पता चला कि सिलेबस ऐसा होता है पेपर ऐसा आता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हाँ।
कहाँ पे कमी है तुम सब जज कर ली और इस बार का रिज़ल्ट तुम्हारे लिए मैटर नहीं करता।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तुम्हारा रिज़ल्ट अच्छा आए खराब आए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये तो तुम्हारा सिर्फ़ ऐसे ही टेस्ट टेस्ट जैसा था कि चलो एक मॉक टेस्ट दे लेते हैं लाइव सच सच वाला मॉक टेस्ट।
करेक्ट। हम्म हम्म।
इसी तरह से अब जब तुम नेक्स्ट अटेम्प्ट करने वाली हो चौबीस वाला उसमें डे वन से वही सीरियसनेस लेवल रहना चाहिए जैसा कि मेरे पुराने सीनियर स्टूडेंट्स का था।
हम्म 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 हम्म।
मतलब यह है कि अब तुमको हर उस आंसर को रिप्लाई करना होगा जो ग्रुप में आएगा।
हाँ।
मतलब अब तुमको इस पैटर्न पे नहीं चलना है कि यार अभी तो मैं प्रपल्शन कर रही हूँ तो स्ट्रक्चर का आंसर क्यों दूँ या फिर स्ट्रक्चर के, के डाउट में क्यों उसमें क्यों घुसूं?
हाँ।
नहीं ऐसा नहीं है। तुमको अब यूनिवर्सल थॉट प्रोसेस से काम करना पड़ेगा तुमको एक ही टाइम पे प्रपल्शन स्ट्रक्चर सब सोचना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
क्वेश्चन को मतलब तो उस उस पर थोड़ा सा हैंड्स ऑन करना पड़ेगा जो भी क्वेश्चन ग्रुप में अब आएँगे डाउट के लिए।
हम्म हम्म। हाँ।
हाँ उसमें इंटरेस्ट दिखाना पड़ेगा उसमें समझना पड़ेगा।
अब समझ गए। अब मतलब प्रोजेक्ट के लिए हमेशा रेडी होना होगा।
हाँ। हाँ हाँ हमेशा। और जानते हो ये तो अपॉर्चुनिटी ये तो अच्छी बात है कि मतलब आ, हमको मिलेगा उधर से कोई क्वेश्चन कि ऐसे चलो अचानक से ये क्वेश्चन करो।
हम्म।
इससे क्या होगा कि तुमको उसी बहाने पेज टर्न करने का मौका मिलेगा जो कभी ओपन नहीं हुआ है।
हाँ।
हाँ तो अब अब मतलब अब कुछ कुछ ऐसे बच्चे हैं जो सेकेंड ईयर में और थर्ड ईयर में तैयारी किए हुए हैं जैसे तुम हुई।
हम्म हम्म,
और तो अब वो बच्चे जैसे पिछली बार वेदांत हिमांशी और बाकी स्टूडेंट्स थे अब तुम लोग वो रोल प्ले करोगे ग्रुप में।
हाँ। हम्म।
और हर क्वेश्चन को
और लाइव लाइव क्लास में भी आंसर करना पड़ेगा।
हाँ अब तुम लोग वो रोल प्ले करोगे और आ, आ, जब मेरे पास कोई पर्सनल डाउट पूछेगा तो हम वो डाउट तुम लोगों को रेफर कर देंगे।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
और तुम लोग उस डाउट को सॉल्व करोगे और तुम लोगों से जब सॉल्व नहीं होगा तो तुम लोग समझोगे इस बात को कि हाँ यार ये डाउट सॉल्व नहीं हो रहा है।
हाँ हाँ। नहीं हाँ करेक्ट।
ठीक है? हाँ।
हम्म।
तो, तो अब अब क्या होगा चीज़ें फील होंगी कि हाँ ठीक है इसमें ये कमी थी ये कमी थी तो उसको लेकर के पूरा काफ़ी अच्छा प्रिपेयर होगा।
हम्म।
मतलब देखो वैसे टेक्निकली देखा जाए तो नौ महीने की तैयारी होती है जो बच्चा चार साल अच्छे से पढ़ा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन बताओ इंडिया में किस कौन सा ऐसा बच्चा है जो अच्छे से पढ़ता है चार साल बीटेक?
हाँ। कोई नहीं। शायद ही आईआईटीएंस के अलावा शायद ही कोई हो।
कोई नहीं पढ़ता चार साल अच्छे से शायद ही। हाँ मतलब जो बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं वो तो अच्छे होते ही उनको तो तैयारी करने की भी ज़रूरत नहीं होती वो चार साल के बीटेक के बाद तुरंत गेट निकाल सकते हैं वो इतने कैपेबल होते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन हम एक मतलब ऐसे बात कर रहे हैं जिस जैसे कॉलेज से बेसिक जो जैसे हमारे तरफ़ के बच्चे होते हैं नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया में वैसे बच्चे होते हैं तो वो अच्छा पढ़ाई नहीं करते अपने कॉलेज में।
जनरल स्टूडेंट। हम्म हम्म। उनमें से तो कोई नहीं। हम्म।
अब इसमें चाहे उनकी गलती हो चाहे उनके प्रोफेसर की गलती हो चाहे जैसी भी हो
हम्म हम्म।
नहीं पढ़ते तो बच्चे फिर उनको कोचिंग करना ही पड़ता है। अब जब कोचिंग करना है तो एक साल में कैसे हो पाएगा तुम बताओ?
हम्म।
ऐसा सिलेबस है, क्योंकि बर्डन तो आपको रहेगा ही ना कॉलेज का।
सही। हाँ।
चाहे आप थर्ड ईयर में पढ़ जाए, देखो अच्छी बात तो ये कि तुम उसी टाइम ज्वाइन कर ली थी।
हम्म हम्म।
और तुम एक बार ये मझधार पार करके देख ली कि कितनी डिफिकल्टी होती है इसको करने में।
हाँ।
अब अगली बार पूरा आइडिया है एकदम जम के डे वन से पंद्रह से क्लास स्टार्ट है, ठीक है, पंद्रह फरवरी से।
हाँ हाँ।
हाँ तो पंद्रह फरवरी से लाइव आ जाते हैं, एक क्लास लाइव अटेंड करो और इस बार सारे रूल रेगुलेशन ब्रेक करो, ठीक है?
हाँ हाँ सारे। हम्म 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 हम्म।
एकदम मेरे हिसाब से काम करो। कॉलेज में जो बर्डन है वो हम समझेंगे, वो हमको बताना पर्सनली कि कहाँ दिक्कत आ रही है, वो हम लोग देखेंगे।
हाँ। हम्म हम्म।
लास्ट ईयर जितना गैप रहा है हमारे तुम्हारे बीच, उस गैप को नहीं रखना है।
हम्म हम्म हाँ।
कम्युनिकेशन गैप था, डाउट तुम नहीं पूछती थी, ये सब चीजें अब खत्म करी, क्योंकि इस बार मेरा ध्यान तुम्हारे ऊपर है।
हम्म।
पिछली बार मेरा ध्यान उन बच्चों पर था जिनका वो फाइनल अटेम्प्ट था।
हाँ। हम्म हम्म।
अब ये अटेम्प्ट तुम्हारा फाइनल अटेम्प्ट होगा, है ना?
हाँ हाँ।
तो देखो पिछली बार तुम क्लास में आती हो नहीं आती हो, क्या परफॉर्मेंस है टेस्ट सीरीज का, वो मेरे लिए उतना मैटर नहीं करता, क्योंकि तुम तुम खुद अपने साइड से उतना सीरियस इस चीज को नहीं लेती हो।
हम्म।
लेकिन अब तुम सीरियस लोगी और हमको भी सीरियस लेना पड़ेगा, तो अब काम होगा, ऐसा ही होगा।
हम्म। हाँ। यस
जितने बच्चों का फाइनल होता है वो पता चल जाता है हमको कौन कौन से बच्चों का फाइनल इस बार है अटेम्प्ट एकदम फर्स्ट क्लास।
हम्म हम्म।
इस बार आर या पार की लड़ाई रहेगी और एकदम इस आज ही के दिन एकदम एकदम कसम खा लेना है कि ऐसा पढ़ना है, एक साल मशीन की तरह पढ़ना है, एकदम फर्स्ट क्लास करना है।
हाँ। यस
क्योंकि देखो उसमें यही क्वेश्चन पेपर में इस बार भी कोई ना कोई जो आज क्वेश्चन पेपर हुआ है, कोई ना कोई अस्सी पार कराएगा, अस्सी मार्क्स पार कराएगा, राइट?
हम्म हाँ।
तो वो कैसे अस्सी पार करा देगा?
हाँ करेक्ट।
क्या उसको क्वेश्चन पेपर भेज दिया गया था क्या आईआईटी से पहले ही? नहीं ना, वो भी तो उसी तीन घंटे में अस्सी पार कराएगा।
नहीं। हम्म।
वो भी वही सिलेबस, वही बुक्स और वही चीजें फॉलो करेगा जो ऑलरेडी मेरे ड्राइव पे सब कुछ है।
हम्म हम्म।
तो अब बात आती है कि उसका प्रैक्टिस, उसका आईक्यू लेवल, उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड, वो कितना आउट ऑफ बॉक्स सोचता है, ये सब कुछ इंप्रूव करना है अब इन इन वाले एक सालों में, ठीक है?
हम्म। यस सर
हाँ, बस अब लग जाओ पढ़ाई पे और हम लोग पंद्रह से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं।
यस सर
अब एनर्जी डाउन नहीं होनी चाहिए इस बार।
नहीं इस बार एकदम नहीं।
हाँ, दिमाग में हर दिन रखना है कि जो मेरा टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज है वो टाइम पर खत्म हो जाए, चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज टाइम पे खत्म हो जाए, और वो जो हम प्रॉमिस किए थे चार सौ टेस्ट सीरीज वाला वो इस बार कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि अब कोई दिक्कत नहीं है, वो अभी कंप्लीट हो जाता है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
लेकिन वैसे भी जो हम टेस्ट सीरीज दिए ना टू सेवेंटी फाइव, वो ही बहुत सफिशियंट है।
हाँ।
लेकिन इस बार इसको चार सौ कर देना है और तुम लोगों को चार सौ टेस्ट सीरीज करना है प्रैक्टिस।
यस सर
हाँ, तो टॉपिक वाइज पे लग जाना है। जैसे ही डे वन से शुरू हो रहा है, डे वन डे वन से आ जाओ।
हाँ डे वन से सर शिफ्ट क्या रहेगी?
शिफ्ट पर हम विचार कर रहे हैं कि शिफ्ट क्या रखें, तुम ये बताओ, क्या कौन सा शिफ्ट?
वही। सर अर्ली मॉर्निंग क्योंकि दिमाग अलर्ट होता है और मॉर्निंग में उठना सबके लिए मतलब अच्छा भी होगा ये मैं सोच
एक्चुअली हम बता रहे हैं मॉर्निंग का शिफ्ट इसलिए नहीं पॉसिबल है क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं बैच में जो ऑफिस जाते हैं या जो जिनका कॉलेज वर्कलोड बहुत रात तक रहता है, तो हम लोगों को शाम में ही कोई टाइम निकालना है, तो शाम का ही कोई टाइम ठीक रहेगा।
हम्म। हम्म हाँ। हम्म हम्म। हम्म हाँ शाम
तो वैसे तो जैसे जो साढ़े आठ से साढ़े दस का रहता है, क्या ये टाइम ठीक रहेगा साढ़े से साढ़े दस?
हम्म हम्म। हाँ सर ये भी सही है जो है रूटीन वो भी सही है। कोई दिक्कत नहीं।
क्योंकि तीन दिन ही आना है, ठीक है, तीन दिन ही आना है।
हम्म हम्म। क्यों तीन दिन पूरे सेवन डेज नहीं?
नहीं नहीं, मतलब क्लासेस तो हमारी सिर्फ तीन दिन ही होती है ना।
अच्छा हाँ मैं भूल ही गई कि क्लास
तुम भूल गई थी तुम आती नहीं हो तुम तो याद कैसे रहेगा? क्लासेस हमारी तीन दिन होती हैं बाकी चार दिन आपका सेल्फ प्रैक्टिस और ये सब टेस्ट वगैरह सब कुछ होता है।
हाँ। करेक्ट हाँ।
देखिए आप एक बात समझिए आपका सिलेबस तो टाइम पे पूरा हो जाएगा लेकिन आपको जब न्यूमेरिकल लगाएँगे तब ना डाउट आएगा तब तो हमसे उन चार दिनों में डाउट पूछेंगे।
हम्म। हाँ करेक्ट।
वो फ्री चार दिन रहना बहुत ज़रूरी है आपके लिए।
हम्म।
जब आपको फ्री टाइम मिलेगा आपके सामने क्वेश्चन रहेगा उसको आप सॉल्व करेंगे आएगा डाउट। जब डाउट आएगा तो हमसे आप बात करेंगे कि यार यहाँ पे डाउट आ रहा है।
हम्म। हाँ।
तो हम उसको उन चार वाले जो दिनों में उसका डाउट क्लियर करेंगे। वैसे तो सातों दिन खाली है आप जब मन कर तब तब डाउट पूछे सबके लिए ये नियम है कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बच्चे डाउट पूछते ही कहाँ हैं?
हम्म। हाँ।
देखो जैसे हमारे पास जो सीनियर स्टूडेंट्स रहते हैं वो हमेशा डाउट पूछते हैं हमेशा डाउट पूछते हैं।
ठीक है। हम्म।
मतलब जब भी फ़ोन अपना उठाते हैं दो तीन मैसेज पड़ा ही रहता है किसी न किसी का कि सर इसमें ये डाउट है ये फ़ोटो भेज देते हैं ऑडियो भेज देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वैसे करना है इस बार एकदम लग करके।
हम्म। बस अब ऐसे ही लग जाना है।
हम्म। मेरे ख्याल से साढ़े आठ से साढ़े दस का टाइमिंग ठीक रहेगा।
हाँ पुराना टाइमिंग ही सही है।
क्योंकि हाँ साढ़े आठ के पहले डिनर हो ही जाता है।
हम्म।
मतलब कॉलेजेस में भी आठ बजे डिनर मिलता है राइट?
हाँ आठ बजे से मिलने लगता है।
तो अगर कोई बच्चा हाँ कोई बच्चा अगर आठ बजे डिनर टेबल पहुँच जाता है तो वो मुश्किल से पंद्रह मिनट में डिनर कर लेगा और अगले दस मिनट में आकर के अपने चेयर पे या जहाँ भी बैठ जाएगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो साढ़े आठ से क्लास कर सकते हैं।
हम्म ये भी सही है।
हाँ साढ़े आठ से क्लास करके साढ़े दस बजे खत्म कर सकते हैं, दो घंटे की अच्छी अच्छी खासी क्लास हो जाएगी। उसके बाद जिसका डाउट होगा वो अपना डाउट रुक के पूछेगा, जिसका डाउट नहीं रहेगा वो अपना चला जाएगा, फिर जल्दी सो भी जाएगा ग्यारह बजे तक।
हम्म। हाँ। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग रिवाइज कर सकते हैं ये।
हाँ तुम नेक्स्ट मॉर्निंग रिवाइज करो और देखो एक अपना पर्सनल शेड्यूल बनाओ जो इतना प्राइवेट हो कि उसमें तुमको टेस्ट सीरीज़ करना हो।
हाँ। हम्म। हम्म।
ठीक है? और उसमें हर वो डाउट की चीज़ें करनी हो जि, जिसको क्रैक करके आगे जाके क्वालिफाई करना है गेट।
हम्म।
एक ऐसा प्रैक्टिस टाइम होना चाहिए एवरी डे का।
हाँ।
मॉर्निंग का ही टाइम रखो वही अगर तुम मॉर्निंग में उठ सकती हो तो मॉर्निंग का टाइम रखो।
हम्म।
असल में सबका शेड्यूल अलग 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 होता है ना।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
हाँ तो जो जैसे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो रात को तीन बजे सोते हैं और कुछ बच्चे चार बजे उठ जाते हैं।
ये बात है। हम्म। हम्म। हाँ।
तो अरे हमको खुद बिलीव नहीं होता यहाँ मेरे आईआईटी में कुछ लड़के लड़कियाँ सुबह पाँच बजे दौड़ने जाते हैं।
हम्म। अरे वाह।
हाँ, एक दिन क्या हुआ हम पूरी रात जगे थे। अरे एक दिन क्या हुआ कल ही परसों जो परसों कल कल जो पूरी रात बच्चे हमसे डाउट करके फ़ोन करके डाउट पूछ रहे थे ना परसों नहीं कल।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ।
आज गेट का एग्ज़ाम था कल रात भर बच्चों का कॉल आया है रात भर कॉल आया है। तुमको पता है हमको साढ़े तीन बजे थोड़ा सा मतलब मेरी आँख लग गई थी साढ़े तीन बजे।
बाप रे। हम्म।
साढ़े तीन बजे आँख लगी मात्र दो मिनट मेरी आँख खुल गई और हमारा डर आ गया हमारे अंदर। हम फट से व्हाट्सएप चेक किसी का किसी बच्चे का वो तो नहीं है क्या? तो संजोग से नहीं था लेकिन जैसे ही हम रिलैक्स हुए तो एक कॉल फिर आ गया कि सर बहुत डर लग रहा है सर।
हम्म। हम्म।
मतलब बच्चे साढ़े तीन बजे कॉल कर रहे हैं जब उनका रिवीजन हो जा रहा है तो फिर फ़ोन कर रहे हैं।
हाँ।
अब किसी का रिवीजन रात को दो बजे खत्म हो रहा है किसी का तीन बजे खत्म हो रहा है तो हम पूरी रात कल जगे हुए थे।
हाँ। हम्म।
और पाँच बजे फिर हम सोचे कि चलो थोड़ा बाहर निकलते हैं तो बारजे पर आए देखे तो बच्चे दौड़ रहे थे।
हम्म।
हम बोले अरे बाप रे बाप ये भी दुनिया है यहाँ पे।
<laughs> ये तो बढ़िया है।
हम्म बढ़िया है। फिर उसके बाद फिर जानती हो फिर सुबह सात बजे फ़ोन आया साढ़े सात बजे फ़ोन आया सर रिवीजन हो गया सर हम लोग जग गए हैं सर ये हो गया सर वो हो गया।
आईआईटी में मौज।
फिर नौ बजे फिर साढ़े नौ बजे ऐसे फ़ोन आते गए फ़ोन आते गए।
हम्म।
फिर उसके बाद हम भी कुछ बच्चों को चेक करने चेक करने के लिए कि उनको उठा दें ये कर दें वो कर दें उनको भी कॉल बैक किए कि क्या हुआ जगे कि नहीं तुम लोग या ऐसे वैसे क्या हुआ।
हाँ।
फिर मतलब फिर लोग चलो ठीक ठाक किए बच्चे एग्ज़ाम देने गए। फिर जब बच्चे एग्ज़ाम दे रहे थे ना तब हम उस समय ढाई बजे से साढ़े पाँच बजे तक दोपहर में सोए।
हाँ। <laughs>
कि चलो अभी तो अब तो कोई <laughs> डाउट पूछेगा नहीं इस तीन घंटे में सो लेते हैं।
हाँ अब कोई नहीं। हाँ।
हाँ और आज रात को बढ़िया सोएँगे हम क्योंकि अब
आज आपकी क्लास नहीं थी?
मेरी क्लास सिर्फ़ एक ही घंटे होती है पूरे दिन में।
अरे वाह ये होता है कॉलेज।
सिर्फ़ एक दिन हम हाँ हम मेरी सिर्फ़ एक क्लास होता है हम वो बर्डन लेते ही नहीं है सब चीज़ों का।
हम्म।
हम्म। यहाँ तो लोग उल्टा हमसे पूछते हैं जब सब कुछ सेट है बिज़नेस है इनकम है सब कुछ है तो फिर ये क्यों?
हम्म। हाँ।
हाँ।
ये भी पॉइंट सही है।
हाँ।
लेकिन वही है ना कि इंस्टीट्यूट अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट को खैर उनको तो पता है कि सिक्स टाइम क्वालिफाई किया लेकिन एक होना चाहिए ना कि हाँ मैंने आईआईटी में भी किया है मैं मैंने एक्सपीरियंस किया आईआईटी वाली लाइफ।
हम्म हम्म। हाँ आई लाइफ एक्सपीरियंस की है।
हम्म।
लेकिन ऐसा है कि यहाँ आने के बाद टेक्निकल वे में काफ़ी कुछ जानने को मिला। देखो बच्चों के लाइफ स्टाइल और बेसिक लाइफ तो सब सब जानते हैं बीटेक कॉलेज में सब वही सब सेम ही रहता है हर जगह।
हम्म हम्म,
लेकिन कुछ टेक्निकल फैक्ट्स हैं जो यहाँ आकर के जानने को मिला जो जो मतलब हमसे कोई स्टूडेंट शेयर नहीं कर सकता।
हाँ।
जैसे तुम आईआईटी जाओगे तो तुम कुछ बहुत ऐसी बहुत सारी बातें होंगी जो शेयर नहीं कर पाओगी मतलब वो वो शेयरेबल नहीं होती हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
वो यहाँ पे वो टेक्निकल पॉइंट्स जानने को मिला कैसी कैसी चीज़ें हैं तो दिस दैट सब तमाम जर्नल्स रीड कर रहे हैं पेपर्स रीड कर रहे हैं नई नई बातें तो उसका फ़र्क तो पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म, हाँ।
लेकिन इन चीज़ों का योगदान गेट क्वालिफिकेशन में नहीं होता।
हम्म।
मतलब हम जो यहाँ पर सीख रहे हैं ना उससे आपका गेट क्वालिफाई नहीं होगा। गेट क्वालिफाई करने के लिए आपका यूजी स्ट्रांग होना चाहिए।
हम्म। करेक्ट।
हाँ वो यूजी से स्ट्रांग होता है। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कोई मास्टर्स किया हुआ बंदा है पीएचडी किया हुआ टीचर है या ऐसा है तो वो आपका गेट क्वालिफाई करवा देगा। ऐसा नहीं है। गेट एक विषय से नहीं क्वालिफाई होता।
हम्म हम्म। हम्म।
गेट क्वालिफाई करने के लिए सिर्फ़ यूजी का कॉन्सेप्ट चाहिए।
हाँ।
और यूजी का कॉन्सेप्ट उसका भी अच्छा हो सकता है जो सिर्फ़ यूजी करके बैठा हो।
हम्म ये भी पॉइंट है।
वो स्टूडेंट पर डिपेंड करता है।
हम्म।
क्योंकि देखो, अब तुम अपना कॉन्सेप्ट अच्छा कर रही हो, तुम पीएचडी तो नहीं कर रही, तुम एमएस तो नहीं कर रही, तुम यूजी में अपना कॉन्सेप्ट अच्छा कर रही हो और उसको क्वालिफाई करोगी।
नहीं। नहीं। हम्म हम्म।
बस यही है। लेकिन वो एक्चुअली क्या है ना कि लोगों को टैग साउंड करता है कि टीचर आईआईटीएन है।
हाँ। करेक्ट। हाँ और इससे बिजनेस में भी हेल्प होगी।
बिज़नेस में भी हेल्प होती है डेफिनेटली डेफिनेटली बिज़नेस में हेल्प होती है।
कोचिंग में।
और जब हम कंपनी शुरू करेंगे तो ऐसे में भी लोगों से लिंक बनाने में, तमाम चीज़ों करने में लोग जाने कि ठीक है आईआईटी से आईआईटीएन है तो डेफिनेटली शार्प माइंड का होगा।
हम्म। आसान है।
लोग ऐसा सोचते हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन ऐसा होता नहीं एक्चुअली में।
मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। ऐसे बहुत सारे कमेंट्स है जो हम अभी कर सकते हैं और आप जानेंगे कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, लेकिन फिर भी कोई मैटर नहीं करता।
हम्म।
एक अच्छा खासा सुंदर सा टैग उसका नाम है हमारे भारत में।
हम्म। हम्म।
Best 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 platform Bharat में आईआईटी को माना जाता है इंजीनियरिंग के लिए।
हम्म।
ठीक है? और डेफिनेटली मास्टर्स के लिए आईआईएससी बैंगलोर को नंबर वन पे माना जाता है भारत में।
हम्म हम्म।
हाँ।
सर GATE निकालने के बाद आप मुझे वो जॉब ऑप्शंस भी बता दीजिएगा कि क्या क्या जॉब ऑप्शंस मैं ऑप्ट कर सकती हूँ।
अरे तुम बिल्कुल चिंता मत करो भाई।
जो एमटेक के साथ कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। तुम आराम से GATE क्वालिफाई करो, उसके बाद एक एक चीज़ हम गाइड करेंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
एडमिशन के लिए पढ़ाई कौन सा चूज़ करना है, कोर्स कौन सा चूज़ करना है, लैंग्वेज, सब्जेक्ट, सॉफ्टवेयर, हर एक चीज़ हम गाइड करेंगे।
हाँ क्योंकि थोड़ी इनकम लाना जरूर।
तुमको एकदम चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तुमसे हम डे वन पे बोले थे, डे वन पे बोले थे कि तुम तुमको इसको ये कोचिंग नहीं समझना, ये तुम्हारी कोचिंग है।
हाँ हाँ। हाँ वो तो हाँ।
हाँ, ये घर की चीज़ है तुम्हारे लिए। हाँ, बड़ा भाई, टीचर जो भी समझते हो उसके हिसाब से तुम इसको लेके आगे जाओ।
हम्म।
हाँ, तो हमसे जिस तरह से हो, जिस तरह से GATE क्वालिफाई करने के लिए तुम एकदम मन बना के बैठी हो, वैसे काम करना है।
हम्म हम्म। यस सर।
और अब धीरे धीरे सब वो सब भी चीज़ें पूरी हो गई हैं, फ़ीस वगैरह भी सब पूरा हो गया है।
हाँ फीस फीस पूरी हो गई ना वही शायद पापा बताए।
वो एक लास्ट बचा हुआ है, वो अपना हो जाएगा।
हम्म हम्म।
हाँ, मतलब वो तो कह रहे हैं कि पैसा मेरे लिए तब सेकेंडरी हो जाता है जब हम इंसान को जज कर लेते हैं।
हम्म। हम्म
नहीं तो पैसा शुरू में हम एकदम स्ट्रिक्ट रहते हैं पैसे को लेकर के कि नहीं, फ़ीस हमको चाहिए।
हम्म हम्म, हाँ।
लेकिन जब इंसान समझ में आ जाता है, बातचीत हो जाती है, तो फिर चलो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे कितने सारे स्टूडेंट्स हैं जो फ़ीस पे नहीं कर पाते बाद में, लेकिन अब उनसे दोस्ती यारी हो जाती है तो अच्छा नहीं लगता उनका, क्या कहते हैं, कोर्स रोक देना या फिर उनको डिस्टर्ब करना पढ़ाई को लेकर के।
हम्म हम्म। हाँ करेक्ट। हम्म हम्म।
मतलब ऐसा है ना कि अब इनकम वगैरह हो जाता है तो फिर अब दिक्कत नहीं होती, चलो ठीक है, किसी को दिक्कत है तो चलो काम निकल जाता है, कर लो, कंटिन्यू कर लो।
हम्म हम्म।
हाँ, लेकिन सबके साथ ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि अब सभी लोगों के साथ ऐसा करेंगे तो फिर हम भी उन्हीं की तरह हो जाएँगे ना।
<laughs> हाँ।
हम्म।
सर GATE हो जाए तो फिर आप मेरी भी इनकम के बारे में कुछ सोचिएगा।
तुम बनोगी यहाँ की प्राइम मिनिस्टर, समझी, भारत की। तुम क्या छोटे मोटे इनकम, तुम सोचो GATE क्वालिफाई करोगी, जब आईआईटी में जाओगी, हम तब भी तो है ना साथ में, हम तो अब ज़िंदगी भर साथ में है ना।
नहीं। हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तुम जिस मोड़ पे रहोगी हमको, हम हैं, व्हाट्सएप नंबर है, फ़ोन है, कहीं भी हैं हम लोग, सब लोग साथ में हैं, हम अकेले थोड़ी है।
हम्म।
अब तो मत, मतलब भले सीएल एक कॉलेज नहीं है, लेकिन सीएल के भी तो एलुमनी हैं, बच्चे हैं सीएल के, जो एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में हैं।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
अगर आपका व्यवहार सही रहेगा तो सब एक दूसरे की हेल्प करते हैं।
हाँ हिमांशी भी है कांटेक्ट में और ऐश्वर्या दी भी है।
अरे हैं, बिल्कुल हैं। हाँ, सभी लोग हैं, सब लोग तुम्हारी हेल्प करेंगे, हम सभी लोग हैं साथ में हैं।
हम्म।
ठीक है। अरे एक बात और है, जब तुम आईआईटी पहुंचोगी तो वहाँ पर ऐसे तमाम मतलब तुम ग्रो कर जाओगी, सारे स्टेजेस समझ जाओगी, सारे मतलब कंपनीज़, जॉब अपॉर्चुनिटी सब समझ जाओगी।
हाँ। हम्म।
धीरे धीरे वो एक स्टेप होता है, एक स्टेप होता है, हर स्टेप पार करते जाओगी और कहीं भी कंफ्यूजन होगी तो हम हैं गाइड करने के लिए ना।
हम्म हम्म।
तो चिंता करने की कोई बात नहीं, तुमको बस एक बात ही चिंता करनी है, GATE में रैंक कैसे लाना है,
बस अपनी पढ़ाई की चिंता करनी है।
बस बस पढ़ाई की पढ़ाई, बस पढ़ाई चिंता करो, बाकी सब चीज़ के लिए हम हैं।
हम्म।
हमसे तुम जितना डाउट पूछोगी उतना ज़्यादा बेटर होगा। क्योंकि देखो जो बच्चे हमसे डाउट नहीं पूछ रहे हैं वो अपना नुकसान कर रहे हैं।
हाँ।
क्योंकि वो हमको फ़ीस भी देते हैं फ़ीस तो हम लेंगे ही लेंगे।
हम्म हम्म, हाँ।
तो जब फ़ीस दे ही रहे हो GATE का एग्ज़ाम तुमको देना ही है तो जो बीच का टाइम बचा है महीने भर का क्यों नहीं हमसे डाउट पूछते हो?
हाँ करेक्ट हाँ।
क्यों नहीं पढ़ाई करते हो?
हम्म।
पूरे बारह महीने अगर पढ़ाई नहीं करोगे ना तो लास्ट के तीन महीने में फिर वो लक बाई चांस वाला मैटर हो जाता है।
हाँ नहीं हो पाएगी पढ़ाई।
हाँ नहीं हो पाएगी पढ़ाई। अगर पूरे बारह महीने पढ़ोगे तब लक वक्त सब किनारे हो जाएगा तुम अपने दम पर कोई भी क्वेश्चन मतलब ढंग से कर दोगे।
हम्म। हम्म।
पूरे महीने पढ़ाई नहीं करोगे क्योंकि देखो और भी बर्डन होता है ना। बच्चे प्रोजेक्ट करते हैं बच्चे इंटर्नशिप करते हैं कैसे कैसे हालात से गुजरते हैं कॉलेज में ये सब सब एक साथ इफ़ेक्ट करता है।
हम्म।
इसीलिए बारह महीने की पढ़ाई ज़रूरी है।
हम्म।
हम लोग ऐसा नहीं सोच सकते कि यार लास्ट के दो महीने में कर लेंगे। लास्ट के दो महीने में कोई बर्डन आ गया फिर क्या करेंगे?
हम्म, हाँ करेक्ट
हेल्थ इशू हो गया तब क्या करेंगे?
हम्म।
ये सब बातें बहुत ज़रूरी हैं।
वो प्रैक्टिस ही काम आएगी जो स्टार्टिंग में हमने करी है।
हाँ हाँ बिल्कुल। शुरू से जो प्रैक्टिस करते हैं ना वही लास्ट में काम आती है। लास्ट में तुमको पता है तुम एक महीने पहले या दस दिन पहले बीस दिन पहले जो भी कुछ पढ़ी होगी वो GATE में काम नहीं आता।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म,
बस वो सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लोग पढ़ते हैं कि चलो ठीक है ये भी कवर कर लिए।
हाँ।
लेकिन उससे अटेम्प्ट नहीं हो पाता है। अरे यार GATE में इजी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते प्रेशर में।
हाँ करेक्ट।
तो इस चीज़ को समझना है और ये सिर्फ़ आज के दिन समझ में आता है।
हाँ हाँ केवल आज।
सिर्फ़ आज के दिन समझ में आता है कि यार वो इजी क्वेश्चन भी नहीं नहीं लग रहा था हमसे।
हम्म हम्म।
हाँ। नहीं तो
आज केवल एरोनॉटिकल का पेपर नहीं था दूसरे भी सब्जेक्ट्स का था।
हाँ जी बहुत सारे सब्जेक्ट का होता है एक बार में।
मुझे लगा कि केवल एरोनॉटिकल का ही आज होगा लेकिन मेरे बगल में केमिकल इंजीनियरिंग और इकोलॉजी ये वो बैठे थे।
हाँ एक्चुअली तुमको ना तुम वो चीज़ नहीं देखी थी ना वो पीडीएफ तुम नहीं देखी थी जिस पीडीएफ में डेट के सामने सारे ब्रांचेस के नाम भी लिखे होते हैं।
नहीं वो नहीं देखा मैंने।
हाँ तो थोड़ा इस सब में एक्टिव रहा करो भाई।
<laughs> मैं बस अपना एडमिट कार्ड
इस बार तुम एक्टिव रहना इस बार हम सब अपडेट तुम ही से मांगेंगे।
अच्छा।
हाँ हम हम डिसाइड कर रहे हैं कि इस बार क्लास में सीआर कौन कौन बनेगा।
<laughs> ठीक है। अब से एक्टिव।
क्योंकि अब हम्म बिल्कुल इन इन चीज़ों को भी थोड़ा एक्टिव हो जाएँगे तो ठीक रहेगा ना।
हम्म।
पीडीएफ पढ़ लिया करो देख लिया करो।
हाँ।
हाँ। अरे सारे अपडेट्स तो ग्रुप में आ ही जाते हैं।
मैं बस एडमिट कार्ड निकाली हाँ सब आ ही जाते लेकिन मैं एडमिट कार्ड निकाली चल दी बस मुझे ये पता था आज सारे एरोनॉटिकल के पेपर है। फिर मैं सोची इतनी भीड़ एरोनॉटिकल में इतने बच्चे मुझे तो पता भी नहीं था कि इतने तो मेरे कॉलेज में भी थे।
नहीं नहीं। GATE AEROSPACE के अलावा भी बहुत सारे ब्रांचेस थे आज।
हाँ।
हाँ ये है कि हमको जैसे वो उन ब्रांचेस के नाम याद नहीं लेकिन ये यूनिवर्सल फैक्ट है कि बहुत सारे ब्रांचेस के एक साथ होते हैं।
हम्म।
हम्म पिछली बार हम एक लड़के से मिले थे वो भी शायद केमिकल या कुछ का दे रहा था तो वो मेरे बगल में बैठा था। तो मुझसे बोले कि हम GATE छह बार क्वालिफाई किए पाँच बार क्वालिफाई किए ऐसे कुछ बोले थे।
हाँ।
तो वो बोला कि अरे इतनी बार क्वालिफाई कर ली मेरा पहला अटेम्प्ट है।
<laughs>
तो सर कौन सा कोचिंग आप कोचिंग कराते हैं तो आप करा दीजिए। हम बोले ऐसा थोड़ी होता है कि हम मैकेनिकल अरे उसका कोचिंग करा देंगे।
हाँ केमिकल का।
हाँ। तुमको पता है इतने भोले भाले बच्चे होते हैं।
हाँ।
मेरा एक स्टूडेंट था वो हमसे पूछा कि सर साथ में कौन कौन सी आईडी लेके जानी है?
हम्म हाँ।
तो हम उसको बोले बेटा आप एडमिट कार्ड पढ़िए उस पर सब कुछ डिटेल में लिखा होता है।
हम्म हम्म।
हाँ मतलब ऐसा होता है बहुत सारी बेसिक बेसिक बातों पर हमारा ध्यान नहीं जाता।
हाँ। नहीं हाँ करेक्ट।
हाँ इसलिए उसकी रिक्वायरमेंट नहीं, नहीं पड़ती। अब उस दिन याद आता है कि यार क्या लेके जाएँ क्या लेके छोड़े। तुमको पता है हमको याद है जब हम पहली बार गेट देने गए थे ना उसमें रबर कटर पेंसिल सब लेके गए थे।
हम्म। हाँ।
<laughs> उस समय कैलकुलेटर अलाउ था।
जो हाँ।
हम सोचते थे कि जो रफ शीट होती है ना रफ शीट वो लिमिटेड होती है तो उसको पेंसिल से करेंगे उसको मिटा मिटाई करेंगे।
हाँ हाँ।
अगर पेज पेज मान लो कम पड़ गया तो।
अच्छा। हम्म।
हाँ लेकिन फिर एक दो बार देने के बाद पता चला कि मतलब हम उसको जब हम पीडीएफ पढ़े खुद से तब पता चला कि अच्छा वो जो रफ शीट होती है उसको हम दोबारा मांग सकते हैं।
हम्म हम्म। <laughs> हाँ।
हाँ और पहला रिटर्न करना पड़ता है।
हम्म हम्म।
और श्रुति एक चीज़ और इस बार ईएमटी ट्रिक को बहुत यूज़ करना है।
मैंने इस बार भी यूज करी।
यूज़ करी? वेरी गुड
हाँ क्योंकि मैंने आपका वीडियो देखा था उसमें मार्क्ड मतलब ऐसे होता है ना कि आंसर भी कर दिया लेकिन रिव्यू के लिए मार्क कर दिया उस क्वेश्चन को।
हम्म हम्म।
तो उसी क्वेश्चन को मैंने इजी एक तो दो पार्ट्स बनाए थे एक जो मुझे बिल्कुल नहीं आ रहे हैं और एक जो मुझे आ रहे हैं पर इजी मीडियम टफ है वो ऐसे।
नोट कर लिए। हम्म। हाँ ठीक ठीक। हाँ हाँ।
तो जो बिल्कुल नहीं आ रहे हैं उसके इजी मीडियम टफ अलग और जो आ रहे हैं उसके इजी मीडियम टफ अलग।
हम्म। अरे वेरी गुड वेरी गुड
ऐसे करके बनाई थी मैंने पर पूरे क्वेश्चन पे मेरा ध्यान नहीं गया कि पूरे को, क्योंकि आधे ज्यादा आ ही नहीं रहे थे मैंने सो, सोचा कि अब इस बार के लिए रहने दो नेक्स्ट बार मैं इसे अच्छे से अप्लाई करूंगी।
<laughs>
लेकिन जिस जो इजी काफी मतलब काफी क्वेश्चंस इजी की ही कैटेगरी में थे और मीडियम की कैटेगरी में टफ में शायद ही कोई होगा एंड के दो तीन।
देखो GATE AEROSPACE में जितने बच्चे अप्लाई कर रहे हैं 24 के लिए 2024 के लिए, ठीक है इंक्लूडिंग यू सारे छोटे बच्चे जो मतलब तुम लोग हमसे इतने छोटे हो, एकदम छोटे भाई बहन से भी छोटे भाई बहन जैसे बच्चे हो तुम लोग, पता है?
हम्म। बच्चे।
<laughs> मतलब जो मेरे छोटे भाई बहन है ना, उनसे भी छोटे हो तुम लोग बहुत ज़्यादा।
हाँ। है।
तो तब क्या, और हम सोचते हैं कि मतलब एक्चुअली पता है हमको ना बहुत सारा आइडिया है कि गेट कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं अच्छे रैंक से।
हम्म
मेरी एक कमी है कि देखो आइडिया जानना और उस पर वर्क करना दोनों में फ़र्क होता है।
हम्म।
हम बहुत ज़्यादा लेजी हैं बहुत मामलों में और हमको पता है कि बच्चे मेरे जैसे हैं, वो लेजी हैं, उनके अंदर पोटेंशियल है, सब कुछ है, लेकिन वो लेजी हैं, वो उतना काम, लेकिन हम वही काम करवाते हैं और वो बच्चा वही अच्छे रैंक लाता है जो मेरे जैसा लेजी नहीं होता।
हम्म। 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 हम्म।
और देखो गेट का एग्ज़ाम अच्छे रैंक से क्वालिफाई करने के लिए आपको बहुत स्मार्ट होने की ज़रूरत नहीं है। चलो आप मतलब बहुत ताबड़तोड़ लड़के हैं, हमेशा से टॉपर रहे हैं, मतलब आपका ब्रेन एकदम आइंस्टाइन की तरह, ऐसा होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
आपको एक लेबोरियस वर्क करना है और एक पैटर्न को फॉलो करके सिलेबस कंप्लीट करना है।
हाँ।
अगर आप सही पैटर्न फॉलो करके सिलेबस कंप्लीट किए हैं ना, तब आपका डेफिनेटली अच्छे रैंक से क्वालिफाई होगा।
हम्म। हम्म।
अच्छा देखो लास्ट में बच्चे कैसे सिलेबस क्वालिफाई किए थे, लास्ट लास्ट में एकदम कुछ कुछ बच्चे ऐसे क्वालिफाई किए थे, फटाफट वीडियो देखकर नोट्स बना लिए, सर सिलेबस हो गया।
हम्म। हम्म।
वो तो सिर्फ़ नोट्स ही देखे ना, ना असाइनमेंट हुआ प्रॉपर, ना टेस्ट सीरीज़ हुई प्रॉपर। हम आ, मतलब परसों या नरसों कुछ कुछ बच्चों की टेस्ट सीरीज़ देख रहे थे, किसी के छह फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ बचे हुए हैं, मतलब वो छह फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ सॉल्व ही नहीं किए हैं वो।
हाँ। बाप रे। हम्म।
तो ऐसे है।
चलो बहुत बढ़िया तुम अब आराम से
मैंने तो एक फुल लेंथ सॉल्व किया था उसमें भी पंद्रह नंबर थे।
<laughs>
फिर मैंने कहा छोड़ो अब और डिमोटिवेट।
नहीं तुम इस बार सीरियस नहीं थी बेटा अब तुमको सीरियस होना है। एकदम आराम से पढ़ाई करनी है और डे वन से एकदम एकदम फोकस हो जाना है ठीक है?
हाँ। लेकिन मुझे पता चल गया कि डिफिकल्ट तो नहीं है पेपर।
पेपर डिफिकल्ट नहीं आता है। और एक और चीज सुनो अगर पेपर डिफिकल्ट आएगा तो वो डिफिकल्ट पेपर तुम्हारे लिए थोड़ी अकेले होगा।
जेई मेन से भी इजी है। हम्म। हम्म।
सबके लिए डिफिकल्ट होगा ना?
हाँ। करेक्ट।
तो सबके लिए डिफिकल्ट होगा।
हम्म।
चलो।
तब भी अपना वो सही रहेगा अपने आप को लेवल अप करने के लिए सही है वो।
हाँ और देखो सबसे अगर पेपर टफ आता है सबके लिए टफ आता है तो उसमें ऐसा थोड़ी कि हर एक क्वेश्चन टफ हो जाएगा। गवर्नमेंट को भी एमटेक के बच्चे चाहिए कि नहीं चाहिए?
हाँ चाहिए।
वो पेपर इसलिए थोड़ी बना रहे हैं कि सबको हटाओ। पेपर वो इसलिए बना रहे हैं कि बुलाओ। बच्चे एमटेक करें भारत में।
हाँ। हम्म।
मास्टर्स करें पीएचडी करें इसलिए गेट का पेपर मतलब ऐसे माइंडसेट से बनाया जाता है।
हम्म।
इसलिए नहीं कि हटा दो सालों को कोई बीटेक बाद एमटेक करे ही ना। <laughs> सब एमबीए कर लें। ऐसा थोड़ी होता है।
हाँ।
पेपर को एक माइंडसेट से बनाया जाता है क्योंकि उनको बच्चों को लेना है।
हम्म।
लेकिन एकदम लल्लू पंजू को थोड़ी लेना है जो थोड़ा बहुत हाँ थोड़ा बहुत जानकारी होनी चाहिए बच्चों को।
करेक्ट। हम्म।
पेपर बहुत टफ नहीं बनता गेट का लेकिन अगर सुनो एक चीज और है अगर बहुत टफ नहीं बनता तो बच्चे नॉट क्वालिफाइड भी तो होते हैं।
हम्म। बहुत इजी। हम्म हम्म।
इस बार देखो मेरे कोचिंग से ही बच्चे नॉट क्वालिफाइड होंगे।
हाँ।
मेरी कोचिंग से बच्चे क्वालिफाई भी करेंगे। तो यही बात है कि एक पैटर्न होता है किसी चलने का वही करो हो जाएगा काम।
हम्म। बस आप कृपा करिए कि नेक्स्ट ईयर वाला निकल जाए।
सब क्या कृष्ण जी को हम बोले थे ना आप कृष्ण जी से ऐसी बात बोलो कि तुम कह रहे कृष्ण जी बोलेंगे अरे भाई जब तुमको हम ऑलरेडी सब कुछ दे दिए तो उसको फॉलो करो। है ना?
करेक्ट। हाँ।
कृष्ण जी तुमको सब कुछ दे दिए बस तुमको फॉलो करना बाकी है।
बस अब नोट करने करती हूँ क्या क्या मिस्टेक।
हम्म। नहीं तो मतलब क्या चाहते हो कृष्ण जी तुम्हारे गेट दे दे आके?
नहीं नहीं इतना ना।
कि ऐसा नहीं मतलब भक्त के लिए तो भगवान कर सकते हैं ना।
नहीं भगवान से थोड़ी सेवा लेनी चाहिए।
बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए तो भगवान जी जो काम बोले वो करो।
हाँ।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक दिन खुश होकर कह दो कृष्ण जी काम कीजिए थोड़ा आप इस बार देख लीजिए।
<laughs> पता चला कृष्ण जी बोले पढ़ना लिखना है नहीं मेंटल के लिए
है नहीं हाँ। ना तो ठीक से भक्ति करती ना तो ठीक से पढ़ाई करती है कम से कम पढ़ाई ठीक से कर लो।
पढ़ाई करती है। हाँ।
हम्म।
<laughs> मना कर देंगे गेट देने।
तो चलो बहुत बढ़िया।
नहीं सबसे करूंगी अच्छे से।
क्योंकि अगर कृष्ण जी गेट का पेपर देंगे तो सोचो पेपर बनाएगा कौन?
सही बात है। वही खुद ही बनाएंगे खुद ही देंगे।
खुद ही देंगे। अरे वही वो, वो बनाते ही वही है।
हाँ।
उनको सब रचयिता है ना भैया।
हाँ करेक्ट।
खैर चलो अभी ये सब चीजें तुम्हारे फेवर में रहेंगी। सब जो पढ़ाई करता है चीजें उसकी फेवर में रहती रहती हैं।
हम्म।
हाँ। देखो कितना अच्छा लग रहा है कि वो 48 बोली कि 48 अटेम्प्ट हुआ उसका <clears throat> 45 अटेम्प्ट हुआ है किसी किसी का 41 अटेम्प्ट हुआ मतलब ये सब अटेम्प्ट बहुत अच्छे अटेम्प्ट हैं। अगर ये सब एक्यूरेसी के साथ हो ना तो मतलब हर बच्चा टॉप ट्वेंटी में घुस जाएगा।
हम्म हिमा हम्म। हम्म।
एक्यूरेसी बहुत मैटर करती है।
सारे सीएल वाले ही टॉप में रहेंगे।
अब सीएल से कितने बच्चे टॉपर बनेंगे, कितने टॉप हंड्रेड में आएँगे, ये सब बच्चों पर डिपेंड करता है। किसी भी कोचिंग का नाम उसके स्टूडेंट की वजह से होता है।
हम्म।
नो डाउट कि I am a good teacher इसमें कोई डाउट नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अपने आप को हम प्रूव कर चुके हैं ऑलरेडी रैंक दे करके। और ऐसा भी नहीं कि हम किसी किसी टीम में काम करते हैं, मेरे पास दस टीचर हैं कि एक टीचर अच्छा नहीं पढ़ा रहा, सब हम पढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबके डाउट हम बताते हैं तो इसमें कोई कमी नहीं है। बस बच्चे इस चीज़ को उसी वे में लें, उतना उतना मेहनत करें, तब काम बनेगा।
हाँ।
अब बताओ, ऐसा कैसे था एक बार महेश नेगी वो बाईस रैंक ले आया है।
हम्म हम्म।
ऐसा कैसा उसकी थर्टी फाइव रैंक आई है, एक सेवेंटी सिक्स रैंक ऐसे कैसे है? ऐसा तभी है कि वो बच्चे कर लेते हैं।
हाँ।
तुम्हारा भी हो जाएगा, बस लगे रहो।
बस हो जाए।
आज की कुछ, आज का कुछ खास खास एक्सपीरियंस वो पेज पर नोट कर लेना और वो पेज काम आएगा नोटबुक में कहीं नोट कर लेना, ठीक है?
हम्म हम्म। हाँ वही अभी नोट ही कर रहे जा रही हूँ कि नोट कर दूँ।
चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, उसको नोट कर लो तो फिर हम कॉल ड्रॉप करें फिर?
हम्म। हाँ हाँ।
Okay Shruti,
Okay sir good night Hare Krishna.
good night, Hare Krishna बेटा।